गुड मॉर्निंग बच्चों। कक्षा आठ एक्सरसाइज 1.1 का एक टॉपिक है MULTIPLICATIVE INVERSE, यानी कि गुणनात्मक प्रतिलोम। गुना में प्रतिलोम यानी उल्टा। कैसे, ये मैं आज बताता हूं। मान लीजिए हमारे पास एक संख्या है आठ, तो गुणनात्मक प्रतिलोम क्या है, इसे किस संख्या से गुना किया जाए ताकि उत्तर आए एक। याद कीजिएगा, योज्य प्रतिलोम में जोड़ आना चाहिए जीरो, लेकिन गुणनात्मक प्रतिलोम में गुणन आना चाहिए एक। तो आठ को किससे गुना करें तो एक आएगा। यदि मैं यहां सोलह, बारह कुछ भी संख्या लिखूंगा तो हमारा उत्तर एक नहीं आ सकता। देखिए आठ को मान लीजिए मैं बारह से गुना करता हूं तो ये आएगा छियानवे। मान लीजिए आठ को मैं एक बटा दस से गुना करता हूं तो ये आ जाएगा चार बटा पांच, लेकिन एक नहीं आएगा। एक कब आएगा? जब आठ को किसी ऐसी संख्या से भाग किया जाए ताकि ये कट जाए, तो आठ आठ से ही कटेगा। देखिए अब आठ से आठ कट गया एक, एक गुना एक एक। इसका मतलब आठ का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा एक बटा आठ। ऐसे ही एक बटा आठ का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा आठ। आइए हम इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। बारह का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा एक बटा बारह। माइनस पंद्रह का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा माइनस एक बटा पंद्रह। तीन बटा चार, इसको जब हम चार बटा तीन से गुना करेंगे तो तीन से तीन कटेगा और चार से चार कटेगा, तो तीन बटा चार का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा चार बटा तीन। छह बटा ग्यारह का गुणनात्मक प्रतिलोम होगा ग्यारह बटा छह। और यदि कभी आपसे पूछा जाए एक का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, तो एक का गुणात्मक प्रतिलोम होगा एक, और शून्य इसका गुणनात्मक प्रतिलोम नहीं होता है।
सिर्फ शून्य ही ऐसी संख्या है जिसका गुणनात्मक प्रतिलोम नहीं होता। एक ही ऐसी संख्या है जिसका गुणनात्मक प्रतिलोम भी इसके बराबर होगा। ऐसे बहुत से सवाल आपको कंपटीशंस में पूछे जाते हैं कि क्या कोई ऐसी संख्या है जिसका गुणनात्मक प्रतिलोम उसके बराबर ही हो, तो उसका उत्तर है एक, क्योंकि इसका गुणनात्मक प्रतिलोम भी एक ही होगा। और एक चीज मैं आपको साथ में ही और बता दूं कि गुणनात्मक प्रतिलोम को व्युत्क्रम भी कहा जाता है। गुणनात्मक प्रतिलोम को व्युत्क्रम, आधा व यू, व्युत्क्रम भी कहा जाता है।